मेरा नाम महमद इक्बाली तो है मैं साधिवारा दूरुशाबाद कर रहने वाला हूँ तो मैंने M.Ed. M.Phil किया है गवर्मेंट नोकरी ना मिलने की वज़े से हमने चायदाम शुरू किया है मेरा नाम महमद इक्बाली तो है मैं साधिवारा दूरुशाबाद कर रहने वाला हूँ तो मैंने M.Ed. M.Phil किया है गवर्मेंट नोकरी ना मिलने की वज़े से हमने चायदाम शुरू किया है मैंने 5 साल हैं कंट्रेक्टिफल में काम किया हैं तो कम पता नहीं क्या हैं कि हम के से निकाल भी पता नहीं क्योंकि हमारे हम से पहले में 1292 ब्हें को बीट है 2005 में उनको पर्मेट कर दिया गया अफ侯ा है बावन्म हальные ओमर उबला शहाब उन्हों निकाले थे पॉर्स में जब उनका लास्ट मतलब तालने प्यालने थे चाहिए उनका यह ख्याल है कि हमTo data का रेंगे उसके बाद प्रचुद सुचछा यह नहीं निकाल दिया इसका पॉलिटेक्स बाकी कुछ नहीं पिर उन्हों ने क्या गी एक फिर उन्होंने अपने रिजदारों को बैंक में आप्र बाकी सारे अध़्याय यानि यद्यवी की बिपर अगर इसमें देख जाए तो बस चारे रिजदार के आपको एडिपी इसको बोलते है बैंक और य काल आपका जो फोटो वाइरल वाया है, उसके मालब वो सपना कहां से आया आपको मतलब बेरोजगारी के बाद आपको सपना कहां से आया फिर? हाँ मैं वहर टीचर ट्रेनर काम ही कर रहा था तो वहां मैंने ऐसे मदलब तूरिस पास पर ऐस तरह के वेन्स देखे हैं तो फिर हमारा अंसपनी यह आए कि हम भी कश्मीर में शुरू करेंगे इस तरह का तो किसी किसी जगा पर हम यह शुरू करेंगे तो हम अपने टांगों पर खुद खड़े हो जाएंगे क्योंकि गवर्मेंट के पास कुछ नहीं है क्योंकि वह खुद खाली हो चुके है वह टेक्स पर टेक्स लगा रहे हैं लोगों को बरुबाद कर रहे हैं क्योंकि आप देखो कल भी आया है तो अब जितने भी खाने पीने की आइटम्स है उ और कश्मीरी नाम ही रखा है क्योंकि वह नाम एंसान हमेशे रखना चाहता है जो मतलब जल्दी आ जाए और रही किसी तो इस पिर किसी कि जबान पही है तो इसको अच्काल के यूथ ड्रग्स में वालों है आप उनके लिए क्या मेंसेज देना चाहते हैं मैं जितने भी य मतलब काम ऐसा नहीं है, जो नहीं हो सकता है, बस महनत करनी है, महनत करेंगे और वो खुद अपने टांगों पे खड़े हो जाएंगे, गर्वालों पे बिल्कुल डिपेंड नहीं रहेंगे, जो ड्रेग्स वगेरा जो करते हैं, तो उनसे ये मेसेज रहेगी कि अगर वो किसी काम में लग जाएंगे, तो वो ड्रेग्स वगेरा नहीं करेंगे, क्योंकि इनसान तभी ड्रेग्स करता है, तभी गलत रास्ता एक्तियार कर लेता है, जब वो बेका मेले रहे हैं, इस चीज के लिए घर वालों ने आपने आपको सपोर्ट किया है या नहीं किया है? घर का अहमद गना एडवोकेट, उन्होंने मुझे सपोर्ट किया है, घर की बात बुर रहा हूं, घर मैसे मदब फादर, अस्लाम अलेकुम, सबसे पहले आपका खेर मंगनम क्या आप यहां पे आए, तो यह वो जूहत क्यों रहा फिर आपने इतना पड़ा है, उसके बाद आपन भी नहीं शुरू की है, सर. यूनिट स्टाट करेंगे, जिसे हम अपनी रोज मारा की जिन्दगी को आगए बढ़ा सके, आपके गर में सर कौन-कौन है, और आपको यह चाई बेजना, क्यों मतलब आपने क्यों यह शुरू किया है, सर. हमने इसलिए ही शुरू किया है, क्योंकि हमें लगा कि यहां पर जो यह जनक फूर्ट जिनको हम बोलते है, फास्ट फूर्स, सॉरी, जो फास्ट फूर्स है वो बहुत ज्यादा चलते हैं, इसको यहां के जो बच्चे है, मतलब सभी एज के जो यहां पर इसको पसंद करते ज्यादा, उपर से यहां पर जो सुपार्ट है, होस्पिटल यहां पर और सिटैडियम है, यहां पर बहुत सारे टॉर्णामेट होते हैं, तो काफी सारे बीड माशाला यहां पर होती है, इसलिए हमने सोच आए कि यह हमारे लोकल में है, तो फर्स्ट आफ हाल हम यहां पर स में इसको लांज करेंगे आपके नाम रखा है चाइदाम और आपने एक कहां से मतलब आपकी दिमाग में एक कहां से नाम यह आया है सर हमारे एक रिलेटिव है एड़ुकेट फारुकामत गनाई सब जिसके हम दिल से शुक्रियादा करती है कि जुन्हों ने हमें बहुत सारी हलब की और यह इतना अच्छा एडिया दिया और उसी की बदलत से मतलब जो कुछ भी सारा फलान था तो उसी का हाथ इसमें रहा है सर आपके गरवालों ने बहुत सपने देखे थे आपने इतना पड़ाई किये और उसके बाद आपके गरवालों ने आपे बहुत सारे फाई से खरज किये है और उसके बाद आपने यह चाई बेजना शुरू किया है तो आपके गरवाले इसमें कितने खुश नजर आ रहे ह माशाळला मैं बहुत खुश हूँ जो मैंने युनिट यांपर खोला है मैं बहुत खुश हूँ और मैं आपके मैदम से थैंक्यू बोलना चाहतू हूँ अपने पेरेंट्स को जोने मुझे काफी ज़्यादा सपोर्ट किया है इस काम में और मुझे काफी हल भी कर रहे है इस होसला मुझे दे रहा है कि कोई नहीं अच्छा विजनस आपने खोला है हम आपके साथ है तो उनको आपके मैदम से यही बोल रहा हूं कि थैंक्यू मुम्मी डैडी ऑल आफ माय रिलेटूज एस्प्रेशली फारुक आमद गनाई साब एंड मुंस्वर कमिटी प्रेजडेंट मुम्मद इकबाल एंगर साब और आजकल की जो यू ड्रगस में वालो नजर आ रहे हैं आप उनके लिए क्या मेसेज देना चाहते हैं उनके पास भी बहुत सारे ऐसे प्लैट फारम है आपने इस तर एक चाई बेजना शुरूर किया उनके पास भी बहुत सारे प्लैट फा और उपर से जो यूग एज के बाइस जो है खासकर वो ज्यादा इसमें मुलवस पाए जाते हैं मेरी मेसेज पूरी जो जुमु कश्मिर की यूथ है उनको यही रहेगी खासकर जो पड़े लड़के यहां पर उनको मेरी मेसेज रहेगी कि यह नहीं सोचना है कि हमको इतनी कालिफिकेशन है अब हम वो काम नहीं कर सकते हैं अब सिर्फ और सिर्फ हमें जाब ही मिलनी चाहे वो डिपेंड नहीं करता है कि जाब भी तो मिले तो मेरे खायाल से सब को यहां पर जाब नहीं मिल सकती कि इतनी वेगेंसी नहीं निकलती है आप पिछली एक्जाम की बात क पड़े लड़के हैं उनसे यही रहेगी कि जैसे हम यह चोटे मूटे यूनिट स्टार्ट कर सकते हो और जिसमें आपको उतना सारे पैसा भी नहीं खारिज करना है चोटा सा एमॉंट खारिज करना है वह सी मेसेज रहेगी कि कुछ करो अपनी जिन्दिगी में आगे बढ़न करना चाहिए तो इतने भी बहुत सारे पैरेंट्स होंगे जो दिन में मजदूरी करते हैं और फिर अपने बच्चों को पड़ाते हैं गॉर्मेंट को चाहिए कि कुछ ऐसा स्टबले कम से कम 30-40 परसंट जो लड़के हैं वह एड़ेस्ट हो जाए इसमें और जो आपने वह पिछले दो तीन मेने से वह स्कैम किया है वह ना हुए अच्छे से एक्जाम किया जाए ताकि जो गरीब खांदान से तालोग रखते हैं लड़के वह अराम से एड़ेस्ट हो जाए थैंक्यों सो मैज थैंक्यों